तो दोस्तो आज के वीडियो के अंदर मैं आपसे तीन कॉइन शेयर करूँगा जिनके आगे नेक्स 10-15 डेस के अंदर एवेंट्स आने वाले हैं और ये कॉइन आपको अच्छा रिटर्न दे सकते हैं ये जो मैं आपसे कॉइन शेयर करूँगा दोस्तो ये लॉंग टर्म के आपको hold करने के लिए मैं advice नहीं करूँगा तो short term के लिए जब तक ये events आ रहे हैं तब तक आप जरूर इनके अंदर invest करके थोड़ा सा profit निकाल सकते हैं 10-20% तो देखते हैं ये coins कौन से हैं तो पहला coin है दोस्तों यहाँ पर Z coin और Z coin का दोस्तों hard fork आने वाल है 10th of December को जह रखने के लिए उन्होंने एक algorithm यहाँ पर introduce कर रखा है उसी में upgrade होगा तो hard fork अगर आपको नहीं पता है कि क्या होता है वो basically यह होता है कि किसी भी blockchain का software upgrade नया कुछ अच्छा upgrade आ रहा है तो वो यहाँ पर होने वाला है इस चीज़ पर आपको कोई नए tokens नहीं मिलने वाले है सरफ यहाँ पर इनकी blockchain चेंज हो रही है coins वही कवे ही रहेंगे ना वो बढ़ेंगे ना घटेंगे ना कोई नए coin मिलेंगे तो अभी currently दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो यह Z coin है इसके बारे में मैंने कल already telegram के उपर सबसे signal शेयर किया था कि आप इसके अंदर enter कर सकते हैं जो buy zone थी around यहाँ पर थी इस zone के अंदर तो I hope आप लोगों ने इस signal को follow किया और अगर आपने telegram पर join नहीं करा है तो उसका link description में वहाँ पर जरूर join कर लीजिए अभी यहाँ पर आप देखे सकते हैं price का एकदम से यहाँ पर jump आया जब मैं video बना रहा हूं और यह जो coin है दोस्ते इसमें सबसे बड़ी चीज यह कि जब भी किसी कोई बड़ा event आने वाला होता है वहाँ पर coin के अंदर price jump को देखने को मिलता ही है past के अंदर आप saya coin का release जब मैंने आपको बूला था 100 सकतोशी पर buy करना वहाँ से 15-20% का उसने return दिया था फिर bitcoin cash का event था और ऐसे बह मान सकते हैं और अगर in fact जब यह date जो है इसकी heart fork की pass में आती रहेगी जैसे से लोगों का और पता चलेगा कि आरे इसका to heart fork आने वाला है तो आप खुद यहाँ पर इसकी एक तरह से यहाँ पर sell wall देख सकते हैं कितनी पतली इसकी sell wall है यहाँ पर कोई बड़ा आपको BTC में कोई order ही नहीं दिखेगा सबसे बड़ा heavy जो order है वो यहाँ पर देख सकते हैं 1.6 BTC 1.6 BTC का वो भी यहाँ पर .0016 की range में है और उसके उपर अगर आप जाएंगे तो देख सकते हैं तो अगर इसका थोड़ा सा FOMO create हुआ जैसी heart fork की date pass में आएगी तो बहुत easily यहाँ पर price jump आ सकता है in fact 40-50% का भी यहाँ पर price jump देखने को मिल सकता है अगर properly यह news लोगों के बीच में आती है और FOMO होती है जैसी इसके अंदर build-up होता है अगर यहाँ पर 300 BTC भी हो गया या फिर 1000 BTC भी हो गया तो काफी अच्छे यहाँ पर हमको यह coin return दे सकता है तो definitely दोस्तों Z coin एक ऐसा coin है जिसको आप 10th of December तक थोड़ा सा देख सकते हैं इसके अंदर थोड़ा बात profit निकाल सकते हैं जब भी आपको अच्छा profit मिले तो दोस्तों हम बात करते है next coin की और next coin है दोस्तों Komodo और Komodo का भी hard fork आने वाला है जिसकी date है 15th of December की जहाँ पर यह अपना जो block size है उ तो यहाँ पर यह अपग्रेड कर रहे हैं यहाँ पर भी आपको Komodo का जो hard fork होगा कोई नए coins नहीं मिलने वाले है coins की supply में कुछ change नहीं होगा सबका same का same रहेगा बस एक basic software upgrade है यह तो यह भी एक coin है differently जिसको दोस्तों आप देख सकते हैं 15 December को इनकी date है और currently अगर आप price दे हमेशा jump आने के बाद correction भी आता है तो वहाँ पर आप इसको definitely parts के अंदर pick up कर सकते हैं जैसे date close आएगी और फिर वहाँ पर इसको hold करके रख सकते हैं और Komodo का भी दोस्तों अगर आप basically volume देखेंगे तो यहाँ पर volume बहुत ही काम है 154 BTC का यहाँ पर volume है और यहाँ पर इसकी इसका FOMO Creator बाकी लोग enter करें तब आप यहाँ पर थोड़ा profit निकाल पाओ तो next और last token की बात करेंगे दोस्तों तो वो है crypto.com MCO token और यह जो token है दोस्तों यह currently trade कर रहा है Binance के उपर और यह अब आगे जाके खुद की एक public blockchain लेके आना चाते हैं MCO token से अलग तो यहाँ पर उ airdrop होंगे जैसे कि आप Pundi X में आपने देखा होगा आपने नियो में देखा होगा और ontology में देखा होगा similarly यह भी यहाँ पर अपना जो नया public blockchain लेके आने वाले उसके token यह distribute करेंगे every month और इसके लिए इन्होंने यह आपर यह बता है कि for example अगर आप 1000 MCO token hold करते हैं December 7th को जो इन्होंने आपर date एक तरह से introduce करी है तो आपको आपर 5276 CRO token मिलेंगे मतलब roughly आप यह मान सकते हैं कि अगर आपके पास एक MCO token है तो उसके return में आपको 5.2 CRO token यहाँ पर मिलेंगे और इसके लिए इन्होंने बोला है कि यह future के अंदर ऐसे 60 monthly drops करेंगे मतलब हर month इनके जैसे airdrop होते रहेंगे जैसे PundiX ontology और बाकियों में होता है और यह 5 साल के लिए continue करेगा तो यहाँ पर दोस्तों यह token इंट्रियूस कर रहे हैं और currently यह जो token है यह already Digi Phoenix जो exchange है उसके उपर listed है और वहाँ पर trade कर रहा है आप यहाँ पर देख सकते हैं यह CRO BTC में और करेंगे क्योंकि currently इनका यही बोलना है कि अगर आपको airdrop के इंदर पार्ट लेना है तो इनका जो खुद का crypto.com का wallet है उसके इंदर आप tokens को hold कर सकते हैं MCO tokens को और आपको यहाँ पर CRO tokens monthly basis पे मिलेंगे but I know इसके कारण क्या होता है एक्सचेंज से काफी लोग फिर अपने coins को move करना पड़ जाता है और इसलिए जो exchanges है आज की डिट में जितने भी नए airdrop आ रहे हैं उसको introduce करें और अगर दोस्तों आपने recently notice किया हो around token जिसका हमने signal भी दिया था काफी अच्छा profit भी कमाया उसका airdrop आने वाला था और वो जो airdrop है होने से पहले एक दिन पहले बाइनस ने announcement करा था कि वो इस airdrop को support करेंगे और आपको withdraw करने का option देंगे तो similarly यहाँ पर MCO token के साथ भी यह हो सकता है और especially क्योंकि दोस्तों यह मतलब ऐसा नहीं है कि सरफ एक बार का airdrop है यह every month होगा तो यहाँ पर लोगों को अगर एक तरह से CRO token पाने है तो उनको definitely अपने tokens निकाल के exchange से उनको लेके जाने परेंगे wallet पे तो वो बड़ा hard work होता है लोगों के लिए तो बहुत जादा high possibility यहाँ पर है कि Binance इसके उपर शायद announcement कर दे मतलब यह मेरा खुद का speculation मैं गलत भी हो सकता हूँ और अगर मेरा speculation सही निकल गया और सही में Binance आपर announcement कर देता है तो आप खुद समझ सकते हैं कि यहाँ पर एकदम से MCO की price कितनी जादा jump कर सकती है तो अभी currently दोस्तों इसका मैंने premium channel के उपडेट दिया था अच्छी buying range थी वहाँ पर जो members हैं उन्होंने already pick करें tokens इस पूरे range के अंदर आप भी चाहें तो dip के अंदर इसको थोड़ा थोड़ा pick up कर सकते हैं और रख सकते हैं और इसके अंदर जैसी 10, 15, 20% आपको profit मिलता है जैसे 7th of December close आता है वहाँ पर इसमें profit निकाल सकते हैं यहाँ पर Binance इसको support करें और वो announcement कर दे कि हाँ जो monthly airdrop है PUN DX है पाकी tokens की तरह भी हम भी यहाँ पर आपको एक तरह से वो support देंगे आप exchange के उपर MCO tokens रख सकते हो तो महाँ पर बहुत जल्दी जो price है skyrocket हो सकती है तो दोस्तो फाइनली यह हो गए 3 tokens जिसके अंदर आप next 10-15 days के अंदर थोड़ा investment कर सकते हैं और उसके अंदर potentially आपको 10-20% return मिल सकता है मेभी उससे जादा भी मिल जाए लेकिन दोस्तों ध्यान रखिएगा यह मेरी खुद की research के उपर speculation है और जो में को event को देखके लग रहा है कि यहाँ पर return आ सकता है अगर आप इसके अंदर purchase करते हैं तो please फोमो मत करिएगा कि price उपड जा रही है तो मैं अभी खरीद लेता हूं और दोस्तों यह चीज़ ध्यान रखिएगा कि अभी यह जो tokens है मैं आपको इसलिए suggest कर रहा हूं क्यूंकि इनके events आ रहे हैं और क्यूंकि अभी भी BTC बहुत volatile है कभी गड़ सकता है कभी भी down आ सकता है तो इसलिए ऐसे coins में invest करना हमेशा better होता है जिसके events आगे आने वाले हो क्यूंकि वहाँ पर usually अगर आप trend देखेंगे तो जिस coin का event आने वाला होता है वहाँ पर price jump automatically देखने को पड़ जाता है चाहे वो 5% का हो 10% का हो या 100% का हो तो इसलिए तो इसमें अगर आपको invest करना short term के लिए invest करना ये मत सोचना कि मैं अभी invest कर देता हूँ और फिर मैं इसको long term के लिए ही रहने दूँगा मैं अभी भी इन coins को long term के लिए आपको suggest नहीं करूँगा सर्फ short term के लिए 10-15 days जब तक इनके event आ रहे हैं तब तक इसको रखिए और event date आते ही उसके एक या दो द तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा चैनल पे first time आये तो subscribe भी कर लिजेगा हम regular content लेके आते रहते हैं और अगर आपने telegram पे नहीं जोईन करा है तो वहाँ पर भी जोईन करिए हमारा 70, 75, 80 percent at times accuracy रहता है signals के उपर तो वहाँ जरूर आप जोईन कर सकते हैं लेकिन ध्यान रखना इसका मतलब यह है कि 70% अच्छे signal भी आते हैं लेकिन 30% गलत signal भी जाते हैं तो उसी को देखके आप जोईन करना अगर जोईन करते हो तो तो आज के लिए बस दोस्तों इतना ही जल्द और वीडियो लेके आएंगे तब तक के लिए गुड़ बाई